Hello friends, welcome to namikakitchen. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये है moong दाल का चीला। आज ये moong दाल का नहीं है, बल्कि इसमें मैंने थोड़ा चना दाल भी ऐड किया है, तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी है। तो इसको आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं या रात को डिनर में भी इसको खा सकते हैं। बच्चों को आप लंच में या टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो देखते हैं चलिए कि कैसे बनाया है मैंने इस रेसिपी को। सबसे पहले तो मैंने बराबर मात्रा में moong दाल और चना दाल, चाहे आप एक एक कप ले लीजिए या आधा आधा कप ले लीजिए, या आप moong दाल ज़्यादा ले लीजिए या चना दाल ज़्यादा ले लीजिए, तो आपके ऊपर पूरा टोटली निर्भर है कि आपको कौन सा दाल ज़्यादा पसंद है। या खाली चने दाल से भी या खाली moong दाल से भी बनाया जा सकता है। खाली moong दाल का चीला भी मैंने बनाया है, वीडियो अपलोड करके रखा है मैंने अपने चैनल में, देखना चाहे तो आप देख सकते हैं। तो एक दो घंटे भी भिगा ले तो भी मैक्स है। जैसे कि शाम को बनाना है तो चार बजे या दो बजे आप भिगो कर रख दीजिए शाम को बनाने के लिए। तो इसमें फर्मेंटेशन की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो अब बस मैंने इसको थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पीस लिया। पीसने के बाद इसमें मैं नमक डाल दूँगी और इसको एक तरफ रख दूँगी। तो स्टफिंग के लिए मैं पनीर डालती हूँ, लेकिन आज पनीर नहीं था घर पे, तो मैंने सोचा कि वेजीज डाल देती हूँ और आलू भी डाल देती हूँ। तो तीन आलू बॉयल थे मेरे पास पड़े हुए, और ये थोड़ा कड़ी पत्ता है, ये धनिया है, ये गाजर कद्दूकस कर लिया है, ये प्याज को थोड़ा सा मैंने स्प्रिंग अनियन को और कैप्सिकम को एक साथ ही मैनुअल चॉपर में चॉप कर लिया। आप चाहे तो बॉयल आलू को स्किप करके सिर्फ वेजीज डाल सकते हैं। तो अब इसमें एक तड़का लगा लेते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सरसों तेल डाला, थोड़ा सा मैंने ज़ीरा डाला और मस्टर्ड सीड डाला, और ये है कड़ी पत्ता। इन तीनों को जब अच्छे से चटकने लगे तब इसमें हम अपने वेजीज डाल देंगे। वेजीज को हमको ओवर कुक नहीं करना है, बस ज़रा सा इसको फ्राई करना है, थोड़ा सा कच्चापन इसका ख़त्म करना है बस। तो ये मैं इसको दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम में अच्छे से फ्राई कर लूँगी। आपके पास फ्रिज में जो भी सब्जियां हैं वो इसमें आप डाल सकते हैं। तो अब इसको थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इसमें हम जो सूखे मसाले हैं वो आपका जो चॉइस है बेसिक मसाले वो इसमें डाल दीजिएगा। मैंने इसमें सिर्फ हल्दी डाला है थोड़ा सा, और थोड़ा सा ही मैंने ब्लैक पेपर डाला है। मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। किसी को तीखा पसंद है तो वो मिर्ची भी डाल, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर ये सब भी डाल सकता है। और अभी मैं क्या करूँगी, इसमें आलू जो थे उसमें मैं मैश करके डाल दूँगी। ज़रा सा धनिया पत्ता भी डाल दूँगी। ठंडी का मौसम है तो धनिया तो खूब सारा डालिएगा। तो मसाला डोसा जैसे बनता है ना, तो उसके अंदर जो आलू होता है आपने देखा होगा ऐसा सूखा नहीं रहता है, थोड़ा सा गीला गीला रहता है। तो उसमें क्या करते हैं वो लोग, थोड़ा पानी डाल देते हैं, तो वो थोड़ा सा गीला गीला रहता है, तो उसको खाने में भी टेस्टी लगता है वो। तो इसलिए मैंने भी इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको थोड़ा गीला कर दिया और इसको ढक के मैं रख दूँगी। बस ये हमारा हो गया मिश्रण तैयार। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आलू को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, खाली वेजीज डाल दीजिए, आप बीट रूट डाल सकते हैं, इसमें ब्रोकली डाल सकते हैं, बहुत सारी सब्जियां अभी अवेलेबल है, ठंडी का मौसम है, या पनीर भी डाल सकते हैं। तो ये था हमारा बैटर, इसको फर्मेंटेशन की ज़रूरत नहीं है, अभी अभी हमने पीसा था इसको। तो इसमें मैंने नमक डाल दिया थोड़ा सा, और अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कितना कैसे रखना है और इसे पतला भी कर सकते हैं। ये देखिए मेरे हाथ का हालत। कल मैंने हेना पेस्ट बनाया था, वीडियो अपलोड किया था, अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा। इतना कड़क रंग आया था और लोहे की कढ़ाई में भिगाया था, इसीलिए हाथ भी पूरा काला हो गया है। So tip of the day, जब भी आप हेना लगाएं ना तो ज़रूर हाथ में ग्लव्स पहन लीजिएगा, जो मैंने नहीं पहना था। तो चलिए डोसा बनाते हैं। पहले तो डोसा बनाने सबसे फर्स्ट जब बनाते हैं, ये जो भी बनाते हैं तो उसमें सबसे पहले हमको उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसको एक कड़ची भर ले लेंगे और क्लॉक वाइज हम घुमाएंगे इसको। ये देखिए क्लॉक वाइज धीरे धीरे हल्के हाथों से हम इसको चारों तरफ घुमाएंगे। ये देखिए पतला मोटा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो मोटा खाना तो मोटा भी कर सकते हैं। और ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा घी, आप रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसमें मैं बीच में स्टफिंग डाल दूँगी और इसको मैं दो तीन मिनट तक कम आंच में ही पकाऊंगी। आप तेज़ आंच मत रखिएगा, तेज़ आंच रखने से क्या होगा, ये पकेगा नहीं, जल जाएगा पहले ही। तो बस इसको आप फोल्ड करके, तीन फोल्ड करके पीस पीस करके काट के आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं बच्चों को। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और एक खा लेते हैं तो पूरा पेट अच्छे से भर जाता है। इसमें बिल्कुल भी चावल नहीं है, सिर्फ दाल का बना हुआ है ये। तो ये बस मेरा healthy breakfast बनकर बिल्कुल रेडी था। इसको मैं सर्व करूँगी धनिया की चटनी के साथ, साथ ही साथ उसमें मैंने कड़ी पत्ता भी ऐड किया है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा और इसको ज़रूर घर में बनाइएगा और अपना फीडबैक मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मुझे दीजिएगा। So thanks for watching my video.